Dear students, welcome back. Gandhiji, last in the series of modern political thought thinker. और इनके बारे में क्या कहा जा सकता है? गांधी जी जिनके पॉलिटिकल थॉट को उनके जीवन काल में ही नकार दिया गया, जिनके रास्तों पे हम चलते नहीं, लेकिन हर पॉलिटिशियन, हर राजनेता जिनको अप्रोप्रिएट करता है कि हम गांधी जी के रास्ते पे चलते हैं, ये है नहीं सही। आप देखेंगे उनके विचार कितने अलग थे जो हम अभी कर रहे हैं, ना ही हम अपने जी, निजी जीवन में उनको उतार रहे हैं, लेकिन फिर भी हम गांधी जी का नाम लेते हैं। आज के पॉलिटिक्स में वो सबसे अधिक इररिलेवेंट है, लेकिन सबसे अधिक अप्रोप्रिएट किए जाते हैं, नाम लिए जाते हैं। ये है कंट्राडिक्शन गांधी का। हम लोग एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे उनके आइडिया ऑफ Swaraj को, और काफी सारे इससे जो जुड़े हुए जो तथ्य हैं, सत्याग्रह से लेकर के ट्रस्टीशिप और ओशनिक सर्कल, सब कुछ जानेंगे। So let us begin this fascinating discussion, political thought of Gandhiji, Swaraj. यदि हम पास्ट ईयर्स क्वेश्चन देखें, सिलेबस बहुत आसान है, छोटा सा है, गांधी Swaraj, लेकिन मैंने इसके थ्रू सभी उनके विचार लगभग ले लिए हैं, इसलिए वीडियो लंबा है और काफी तेजी से मैं बोलने की कोशिश भी कर रहा हूं। 2019 में क्वेश्चन है गांधी जी का idea of Swaraj, do you think it is relevant today? इस पे काफी, इस पे पूरी वीडियो इसी पे है। Discuss Gandhi ji idea of freedom, इस पे भी है कि फ्रीडम का मायने उनके लिए क्या था, individual freedom versus political freedom and all. Gandhi ji concept of Gram Swaraj, जो कि ओशनिक सर्कल के थ्रू मैं मैंने बताने की कोशिश की है। तो ये सारे क्वेश्चन आप जवाब दे सकते हैं। आइए इस चर्चा की शुरुआत करते हैं गांधी जी के Swaraj को समझने के लिए कि उसका कॉन्टेक्स्ट क्या था, क्या परिस्थिति था और उसके आधार क्या थे, कहां से वो इन्फ्लुएंस थे। ये बुक उन्होंने जो मेनली जो इनके आइडिया है वो Hind Swaraj नाम के बुक में जो 1909 में उन्होंने लिखा था, वो इंग्लैंड में गए थे और वो वापस साउथ अफ्रीका लौट रहे थे। वहां पे वो मिलते हैं सावरकर और उनके ग्रुप से जो कि मिलिटेंट नेशनलिज्म का भी ख्वाब देख रहे थे। वहां पे वो उन्होंने वेस्टर्न सिविलाइजेशन को देखा कि क्या है वो रूप, और उनका कहना था कि मुझे एक दैवी शक्ति जैसा लगा कि मुझे लगा कि कुछ लिखना चाहिए। और दो चीजों पे वो लिख रहे होते हैं यहाँ पे नीचे में देखिए, एक तो ये उनका रिस्पॉन्स था डिस्कोर्स ऑन वेस्टर्न सिविलाइजेशन, उस समय में जो उन्होंने देखा उसकी जो लिबरल डेमोक्रेसी, जो उनका दंभ कि हम सुपीरियर हैं, सिविलाइजेशन मिशन पे हैं, हमारे पास में बेहतर एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको नेशन स्टेट कहते थे, मेरे हम लोग के पास में पॉलिटी है लिबरल डेमोक्रेसी की और चमत्कारी कैपिटलिज्म है, इंडस्ट्रियलाइजेशन है। दूसरा ये वो डायलॉग Hind Swaraj में कर रहे थे कि जो वो मिल के आए थे सावरकर और उनके ग्रुप से, उसके पहले जो उन्होंने देखा कि तिलक जी का Swaraj is my birth right, मैं इसे लड़ के लूंगा, होम रूल का जो कॉन्सेप्ट था एनी बेसेंट और तिलक, इन सब पे भी जो उनका एक विचार था उस डायलॉग में वो शामिल हो रहे थे। तो ये जो Hind Swaraj है उसका वो रिस्पॉन्स था। केवल उनके विचार Hind Swaraj में ही नहीं है Swaraj के, उसके बाद उन्होंने काफी जगह उसको एक तरह से इंटरस्प्रेड है, हर जगह जो है छिटका हुआ है उनके, जैसे उनके autobiography my experiment with truth में है, वो कॉलम लिखते थे लगातार यंग इंडिया और हरिजन नाम की पत्रिका में, उसमें है। तो उन सब का समावेश जो इंटरव्यू में है, भाषण में है, यदि सबको देखें तो जो निचोड़ निकलता है वो हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने की कोशिश कर रहे हैं। यदि हम ये देखें कि उस पर प्रभाव किन किन लोगों का पड़ा जिससे कि Swaraj की उनमें जो थिंकिंग आई, सबसे इंपॉर्टेंट जॉन रस्किन का है, जो कि ऑन टू दिस लास्ट जो है अंत्योदय की उनकी जो थी कि अंतिम पंक्ति में जो अंतिम खड़ा है उसके भले के लिए वो जॉन रस्किन से उन्होंने लिया। हेनरी डेविड थोरू जो है अमेरिका के एक फिलोसफर थे, उनसे उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस वर्ड लिया। Civil disobedience basically Henry Thoreau का है और वो काफी प्रभावित थे। इनफैक्ट हेनरी थोरू ने यह कहा था कि the best government is which which governs least, मतलब वो सरकार सबसे अच्छी है जो सबसे कम शासन करती है। तो वो भी फीलिंग जो है वो वहां से उन्होंने लिया। लियो टॉल्स्टॉय, जिनको हम लोग वॉर एंड पीस के ऑथर के रूप में इंडिया में जानते हैं, वो एक तरह के पैसिफिक एनार्किस्ट थे, मतलब शांतिपूर्व एनार्किस्ट, तो उनसे उनकी काफी विचार मिलते थे, उनसे लिया। इटली के मैजिनी से वो बहुत प्रभावित थे, नेहरू जी भी थे, कई लोग, क्योंकि इटली में जो रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म हो रहा था उसको वो कंपेयर करते हैं इंडिया से। दादा भाई नौरोजी उनके पहले थे, un British rule in India लिखा था, उसके कई पार्ट को ये इसमें लेते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले उनके राजनीतिक गुरु थे, वो मानते हैं, उनसे काफी प्रभावित थे। गांधी जी पर वेद, उपनिषद, इपिक्स जो रामायण महाभारत था उसका बहुत प्रभाव था, पर्टिकुलरली गीता का उनके ऊपर काफी प्रभाव था। और जैन फिलोसफी जो नरसिंह मेहता वैष्णव जन तू तेने रे कहिए जे पीर पढ़ाए जाने जो वो रोज गाते थे, उस उनका भी उस पर काफी प्रभाव था। ऐसा लगता है कि वो प्लाटो और एरिस्टोटल से भी काफी प्रभावित थे। प्लाटो का जो आइडियल स्टेट था उसी के बेसिस पर उन्होंने ओशनिक सर्कल दिया, और एरिस्टोटल से भी जो समाज का क्या रोल है मानव के उत्थान में, इसमें एरिस्टोटल से मिलते जुलते हैं कि आदमी एक सोशल एनिमल है। तो ये आप देख सकते हैं कि Swaraj का जो आधार है, जो उसका कॉन्टेक्स्ट है, ये आपको समझना बहुत जरूरी है। मैंने आपको बताया है कि इंटरप्रिटेशन ऑफ टेक्स्ट में तभी आप समझ पाएंगे, नहीं तो आपको लगेगा कि ये रेलवे की, लॉयर की, डॉक्टर की क्यों बुराई कर रहा है। आगे हम लोग देखेंगे तब आप समझ पाएंगे कि वो डायलॉग कर रहे थे वेस्टर्न सिविलाइजेशन के अल्टरनेट में, वो डायलॉग कर रहे थे वायलेंट नेशनलिज्म के अगेंस्ट में, तो इसलिए वो अहिंसा पे इतना जोर देते हैं। So this is his idea of Swaraj, जिसका कि आधार ये था, कॉन्टेक्स्ट ये था। यदि हम ये देखें कि इसेंस क्या है गांधी जी के Swaraj का, ये की स्लाइड है, इसके बाद हम इसकी समझिए एक्सप्लेनेशन ही करेंगे। इसका जो लिटरल मीनिंग है Swaraj का वो हम लोग सब जानते हैं, Swaraj, सेल्फ रूल। आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं सेल्फ गवर्नेंस, अपने को हम खुद रूल कर रहे हैं। इसको आप फ्रीडम भी कह सकते हैं, इंडिपेंडेंस, फ्रीडम यदि अंग्रेजी में कन्वर्ट करें तो। लेकिन इन सब से बहुत ज्यादा इसके मायने थे वो हम लोग देखेंगे। इनफैक्ट गांधी जी की पूरी पॉलिटिकल थॉट Swaraj से परिभाषित की जा सकती है।
एक व्यक्ति के लिए, इंडिविजुअल के लिए इट डिनोटेड सेल्फ मास्टरी, अपने ऊपर ही कंट्रोल, अपने विल, डिजायर, पैशन, वांट पे control, self control, self restrain, self realisation, जिसको कि कई लोग जो हैं वो साल्वेशन से जोड़ सकते हैं कि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, जब अपने को आप समझते हो कि आप हो क्या पूरे यूनिवर्स के स्कीम में, आ, आप क्यों हो, जो जो क्वेश्चन हर मनुष्य के जीवन में आता है कभी ना कभी, पर्टिकुलरली जब वो ओल्ड होने लगता है। मोरल गुडनेस एंड परफेक्टिबिलिटी, जो मैंने कहा एरिस्टोटल से उन्होंने लिया, मतलब कि कैसे एक आदमी जो है वो उसका मोरल मोरल रीजनरेशन होता है, कैसे जो है वो अच्छा से अच्छा बनते आता है। यहाँ रूसो को भी आप याद कीजिए, उन्होंने भी यही कहा था, परफेक्टिबिलिटी है, गॉड ने हमें दे के भेजा है कि हम कंटिन्यूअस प्रैक्टिस से अपने को गॉडली बना सकते हैं, परफेक्ट बना सकते हैं, मोरल गुडनेस ला सकते हैं। तो ये इंडिविजुअल के लिए Swaraj का यही मायने होता है, कैसे आप अपने को मोरली परफेक्ट बना दोगे, ऐसा बना दोगे जैसे गांधी जी थे, उस टाइप का। आप हर चीज से मुक्त हो जाते हो, अपने फियर से, अपने वांट से, मतलब अपने नीड से आप आधी धोती में जीवन काट सकते हो, चरखा काट के काट सकते हो, अपना खुद जो है लैट्रिन साफ कर सकते हो, अपनी खुद खेती कर सकते हो, मतलब सब कुछ तुम तुम किसी पे डिपेंडेंट नहीं हो। ये ये इंडिविजुअल के लिए। यदि हम उसको पॉलिटिक्स में देखें, जो उसका एक रूप है Swaraj का, तो कोई भी बोलेगा कि ये तो फ्रीडम है, जैसे भारत को Swaraj मिलना चाहिए, तो it mean self governing autonomous community life. लेकिन उनका कहना था ये नहीं है कि अंग्रेज चले जाएंगे, उनका कहना था अंग्रेज चले जाएंगे और तुम्हारे भारतीय ही शासक तुम्हारे ऊपर अंग्रेजी शासन को ही करते रहेंगे, तो तुम कभी आजाद नहीं होगे, आजाद हो ही नहीं। आजाद कब होगे? जब self governing autonomous community life होगी। जैसे एक इंडिविजुअल एकदम लिबरेट हो जाता है जब ऊपर, जैसे मैंने आपको बताया, जैसे गांधी जी हो गए, उस तरह से एक कम्युनिटी जो है, एक गांव जो है, वो रिपब्लिक बन जाएगा, एकदम इंडिपेंडेंट हो जाएगा, वो पूरी अपने से खेती करेगा, अपनी रक्षा करेगा, उसके लोग एक दूसरे को हेल्प करेंगे, ठीक है, वो ट्रेड करेगा बगल के गांव से, नेबरहुड से करेगा, लेकिन ऐसा नहीं कि पूरे वर्ल्ड से उसकी ट्रेनिंग कोई जरूरत नहीं है, और अपने आप में वो सेल्फ सफिशिएंट बन जाएगा और खुद अपने को गवर्न करेगा, कोई सेंट्रल कोई स्टेट गवर्नमेंट की जरूरत नहीं हो। मैं आपको बताऊंगा उनका ओशनिक सर्कल का कॉन्सेप्ट। तो ऐसा यदि होता है तो कोई एक कोअर्सिव अथॉरिटी जो फोर्स के बल पे लॉ एंड ऑर्डर एस्टेब्लिश करती है, पुलिस, आर्मी, पैरामिलिट्री, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, कोर्ट कचहरी नहीं जरूरत पड़ेगी। तो वो ना स्टेट के घोर विरोधी थे। इनफैक्ट जब उनके स्टेट के बारे में आप आइडिया पढ़ेंगे, राज्य, नेशन स्टेट, तो आपको लगेगा कि वो एनार्किस्ट हैं, वो बिल्कुल इसको नहीं मानते हैं।
In a limited sense it was political freedom from alien rule, मतलब लिमिटेड सेंस में कि फॉरेन रूल से हट जाना Swaraj है। Full right of civil liberties भी इसमें निहित है कि आपको right to equality, freedom, liberty जो होती है वो मिले। और सिविल डिसोबीडियंस भी इसमें निहित है कि यदि कोई अनजस्ट एक्शन या लॉ नेशन स्टेट का होता है या गवर्नमेंट का होता है तो उसके अगेंस्ट में उठ खड़ा होना और पीसफुली अहिंसा के थ्रू उसको विरोध करना, सत्याग्रह करना, ये भी जो है पॉलिटिकल मीनिंग है Swaraj का। यदि हम पॉलिटिकल इकोनॉमी में देखें, आपको पता है कि पॉलिटिकल इकोनॉमी मतलब इकोनॉमी वो जो पॉलिटी से गाइडेड होती है, इनफैक्ट सभी इकोनॉमी जो है पॉलिटिकल इकोनॉमी है। सो पॉलिटिकल इकोनॉमी में यदि देखें तो इसका मायने होता था क्लासलेस इकोनॉमिक ऑर्डर, जैसे मार्क्स ने कहा था। लेकिन ये मार्क्स ऐसा वायलेंट नहीं था, ये हिंसा पर आधारित नहीं था। इसमें जो है ये नहीं है कि लेबर का डिक्टेटरशिप होगा, नो, ऐसा कुछ नहीं था। ये ये प्यार मोहब्बत से होगा। Equal honour dignity for all kind of labour, मतलब उनका कहना था कि कास्ट सिस्टम इसलिए बुरा नहीं है कि इसमें डिवीजन ऑफ लेबर है, इसमें डिवीजन ऑफ लेबरर है इसलिए बुरा है। और डिवीजन ऑफ लेबरर क्यों है? क्योंकि हम लोगों ने ये मान लिया कि जो अपने हाथ से काम करते हैं, जो लैट्रिन साफ करते हैं वो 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 नीचे है हमसे, जो खेती करते हैं वो नीचे है, और जो दिमाग का काम करते हैं ऊपर है। उनका कहना था कि डिग्निटी ऑफ ऑल लेबर यदि होगा तो कास्ट सिस्टम अपने आप में जस्ट हो जाएगा। सेल्फ रिनंसिएशन मतलब अपने वांट्स को हम लिमिट करें, हमें जितना चाहिए हम उतना ही ले। गांधी जी ने करके दिखाया। वो एक ऐसे फैमिली से आते थे कि उनके फादर जो है रियासत के प्राइम मिनिस्टर थे, आप समझिए वो ऊँचे फैमिली से आते थे, लेकिन उन्होंने अपने को आधी धोती में लपेट लिया। उनका कहना था कि जो लीडर है वो सबसे जो पुअरेस्ट व्यक्ति जिसको लीड करता है उसके जैसा ही उसको जीवन जीने का अधिकार है। यहाँ पे वो मुस्लिम धर्म से भी आते हैं, जहाँ पे कि जो उनके खलीफा होते थे वो जो ट्रू खलीफा वो सबसे पुअरेस्ट जैसा रहना उनको चाहिए था। तो अपने वांट को लिमिट करो। उनका कहना था कि वांट को लिमिट इस क्यों करो, क्योंकि इससे दूसरे जो बेचारे वंचित हैं, जो गरीब हैं, उनको उस तरह का जीवन जीने का मौका मिलेगा जितना कि एटलीस्ट तुम जी रहे हो। और उन्होंने कहा था कि ट्रस्टीशिप का, जो मैं बाद में आपको समझाऊँगा, एक मतलब इकोनॉमी में लाए थे। उनका कहना था कि मतलब जो अमीर लोग हैं, जो वेल्थ क्रिएट करते हैं, वो समाज के एक तरह से वो धन के ट्रस्टी हैं, उनका अपना धन नहीं है, इसलिए अपना मिनिमम जरूरत उनको जितना है उतना ले करके बाकी धन सब समाज में उनको जो है बांटना चाहिए, यही ट्रस्टीशिप है। यदि और देखें तो Swaraj का मायने था फ्रीडम फ्रॉम वांट, मैंने आप, आपको बताया अपने वांट को ही लिमिट कर लेना, मटेरियल पोजीशन से फ्रीडम हो जाना जो गांधी जी ने किया, अपने ईगो से फ्री हो जाना, bondage of so called modern materialistic life, जो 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 मॉडर्न सिविलाइजेशन का जितना मटेरियलिज्म है उससे मुक्त हो जाना, जैसे कि लार्ज मशीन से मुक्त हो जाना, फास्टर ट्रांसपोर्ट सिस्टम जैसे हवाई जहाज से मुक्त हो जाना, competition conflict, court lawyer, court कचहरी, इनसे मुक्त हो जाना, मॉडर्न मेडिकल सिस्टम से मुक्त हो जाना। मतलब ऐसा जीवन जियो, इतना लिमिटेड, इतना सेल्फ डिनायल वाली लिविंग और इतनी मोरल लाइफ की डॉक्टर की क्या जरूरत है। वो कहते थे कि हमें देखो क्या जरूरत क्या है डॉक्टर की। In sum it was his vision of an ideal civilization based on non violence. उनका कहना था कि हम वेस्टर्न सिविलाइजेशन का हम एक आपको अल्टरनेटिव दे रहे हैं। वेस्टर्न सिविलाइजेशन वायलेंट पे बेस्ड है, नीचा सिविलाइजेशन है, वो कंपटीशन पे आधारित है, मटेरियल पोजीशन पे आधारित है, वो ईगो पे आधारित है, वो धन संचय पे आधारित है, वो क्लास का बंटवारे पे आधारित है, वो हर तरह से गलत है। और वो कहते थे कि हमारा जो हिंदू धर्म है वो ऐसा है जो कि पूरी दुनिया को सब दे सकता है, उसके आधार पे यदि हम बनाएं तो आइडियल सिविलाइजेशन बनेगा जो अहिंसा पर बेस्ड होगा, जो सत्य पे बेस्ड होगा, जो मोरल ड्यूटी, जिसको कि इंग्लिश में धर्म, मतलब इंग्लिश में धर्मा बोलते हैं, धर्मा कुछ नहीं, हमारा जो धर्म है वो मोरल ड्यूटी है, मोरल राइटियसनेस है, उसमें राइट की नहीं है, उसमें ड्यूटी की भावना है। सबका अपना अपना गुण धर्म। In contrast to western modern civilization जो मैंने बोला कि वो वायलेंस पे आधारित है, मटेरियल पोजीशन और राइट्स पे आधारित है। तो इस तरह से Swaraj उनका एक अल्टरनेट कॉन्सेप्शन ऑफ सिविलाइजेशन था जो कि हिंदू इथोस पे जो है बेस्ड है। ये बेसिकली मतलब इसेंस है, और कुछ उसमें मॉडर्न कॉन्सेप्ट भी, लिबर्टी, इक्वलिटी का कॉन्सेप्ट भी है और पॉलिटिकल फ्रीडम का भी है। So this was the essence of Gandhi Swaraj. अब जैसा मैंने बोला कि दो तीन स्लाइड में हम उसको और एक्सपेंड कर रहे हैं और उनके कुछ जो थॉट हैं जो कि Swaraj से टकराते हैं या मिलते हैं उसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। यदि हम फीचर्स देखें गांधी और Swaraj के, अगेन मैं फीचर हर वीडियो में इसलिए देता हूं कि एक तरह से रिपीटेशन होती है, आपको और समझ में आती है, एग्जामिनेशन में भी आप ऐसे लिख सकते हैं फीचर्स। पहला यदि देखिए तो Swaraj was much more than political freedom from foreign rule. ये तो मैंने आपको पिछले स्लाइड में बताया कि Swaraj का सिंपल मीनिंग नहीं है कि सेल्फ गवर्नमेंट और अंग्रेज चले जाएं, ये बिल्कुल नहीं है, ये बहुत ज्यादा था। आपने देखा कितना ज्यादा था, एक इंडिविजुअल का मोरल परफेक्टिबिलिटी से लेकर के एक सेल्फ गवर्निंग, सेल्फ ऑटोनोमस या ऑटोनोमस कम्युनिटी लाइफ से लेकर के और कैसे एक अल्टरनेट सिविलाइजेशन की कल्पना। और इसमें दोनों ही तरह के फ्रीडम निहित थे, self rule for individual as well as self government for a community. Political freedom भी था, इंडिविजुअल फ्रीडम भी था, और पॉलिटिकल फ्रीडम से बहुत ज्यादा इकोनॉमिक फ्रीडम भी। It conveyed a kind of enlightened anarchy, इसलिए इनको लोग एक तरह का एनार्किस्ट बोलते हैं गांधी जी को, क्योंकि ये स्टेट और नेशन स्टेट इसमें बिलीव नहीं करते थे, जो फॉर्मल अथॉरिटी होती है उससे हट हट करके। So self-governing community of morally enlightened individual without the coercive power of the state. जैसा मैंने आपको बताया कि जो वो मानते थे कि जो स्टेट है, जो अभी की जिसको हम नेशन स्टेट कहते हैं, गवर्नमेंट कहते हैं, वो वो बल पे आधारित, फोर्स पे आधारित एक वायलेंट संस्था है, जो police, paramilitary, army, air force, court, कचहरी, इन सब के बेसिस पे जो है अपनी विल को थोपने वाली एक संस्था है। वो कोई नॉन वायलेंट, कोई बहुत ही बेनाइन संस्था नहीं है, और वो वेस्टर्न वायलेंस को दर्शाती है, उसी को हम लोगों ने अपनाया है।
ही डी ऑब्जेक्टिफाइड मॉडर्न स्टेट, मतलब ये एक टेक्निकल टर्म, मतलब ऐसा समझिए कि आ, आ, ये मैंने पैंथम के बुक से लिया है, इसे बहुत इस पे डिस्कस किया जा सकती है। उनका ये कहना है, पैंथम का मैंने रेफरेंस में दिया है कि जो मॉडर्न स्टेट है ना, उसको हम लोगों ने डी मतलब उसको रेफाई कर दिया, मतलब एक तरह का उसको ऑब्जेक्टिफाई कर दिया, एक आदमी की तरह नजर आता है इंडियन स्टेट, आपको एक बड़ा ऊंचा सा इंडियन स्टेट दिखेगा, उसके सारे राज काज तंत्र दिखेंगे, गवर्नमेंट दिखेंगे, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट। उन्होंने उनको तोड़ दिया, उसको डी ऑब्जेक्टिफाई कर दिया, उसको कहा कि ये कुछ नहीं है, ये एक amoral soulless coercive violent entity है, मतलब मोरलिटी नहीं है उसमें, उसमें कोई आत्मा नहीं है, और एक वायलेंट एंटिटी है जो सरकार और जो गवर्नमेंट और जो स्टेट होती है। तो इस तरह से उन्होंने डी ऑब्जेक्टिफाई किया। He wanted complete destruction of modern civilization, जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन थी, and creation of a new society without state government. यहाँ पे एनार्किज्म आ जाता है। कोई पार्लियामेंट, पार्लियामेंट को उन्होंने इतनी उस समय 1909 में लिखा था उन्होंने Hind Swaraj में कि ब्रिटिश पार्लियामेंट जो है वो बांझ और वेश्या के जैसा है, मतलब इतना, मतलब वो पार्लियामेंट को डिराइड करते थे। उनका कहते सब सब धोखा है, ये जो गवर्नमेंट है, लिबरल डेमोक्रेसी, पार्लियामेंट, ये सब कुछ नहीं है, जनता के लिए नहीं है। इसके अलावा जो मॉडर्न सिविलाइजेशन के जो सिंबल थे उस समय में, उसको भी वो डिराइड करते हैं, लाइक रेलवे, उस समय तो जहाज इस तरह से आया नहीं था, लेकिन रेलवे, वो कहते थे कि इंडिया में रेलवे ब्रिटिश लेके इसलिए आए कि हम पे शासन कर सके, हमारे भले के लिए नहीं लाए। और ये रेलवे क्या करता है, ये प्लेग फैलाता है। यदि अब आज देखिए कि जब पूरे दुनिया में पैंडेमिक जिस तरह से फैला, तो गांधी जी का ये थॉट कैसा लगता है, यदि हर कोई, गांधी जी कहना था कि यदि हर विलेज जो है वो ऑटोनोमस हो, अपना ट्रेड जो है लोकल करे बगल के गांव से, तो समझिए कि आज ये पैंडेमिक फैलता ही नहीं। ये फैला कैसे? Because of the faster transport, एक दूसरे को लोग जो इंटरनेशनल ट्रेड करते हैं, लोग में जो आवाजाही होती है, इस पर डिबेट हो सकता है अच्छा है बुरा है, लेकिन उनका कहना था कि रेलवे ने हमें ज्यादा बुराई दी है, इसकी हमें जरूरत नहीं है, क्योंकि वो तो लोकल इकोनॉमी में बिलीव करते थे। इस तरह से लार्ज मशीन जो आदमी का जॉब छीनता है उसके वो अगेंस्ट थे। डॉक्टर, मेडिकल जो प्रोफेशन है मॉडर्न, जो आपको तुरंत टेस्ट करवाता है, डिफरेंट एमआरआई करवाता है और फिर ढेर सारी दवाई देता है जिससे कि और आप बीमार पड़ते हैं, उसके वो अगेंस्ट थे। उनका कहना था कि हमारी जीवन मनुष्य का ऐसा होना चाहिए, भगवान ने हमें ऐसा बनाया कि हमें डॉक्टर की जरूरत नहीं है, हमें लॉयर की जरूरत ही नहीं है। उनका कहना था कि जब तक आप कंपटीशन नहीं करोगे, लोगों से कंफ्लिक्ट नहीं करोगे, कम जब जब तक भिड़ोगे नहीं, लड़ाई नहीं करोगे, ये लॉयर क्या है, ये तो एक्सप्लॉइटर है, कोर्ट कचहरी। और आप जरा सोच के देखिए, यहाँ पे मैं रुक के एक मिनट कहता हूं, आप जरा सोचना स्टूडेंट, इंडिया में लॉयर मिडिल क्लास भी अफोर्ड नहीं कर सकता है। एक एक लॉयर की फी, एक एक हियरिंग की लाखों लाखों रुपए है, और इवन लोअर मिडिल क्लास अच्छे डॉक्टर अफोर्ड नहीं कर सकता, हजारों रुपए उनकी फी होती है। जरा आप सोच के देखो कि लॉयर डॉक्टर किस वर्ग के लिए काम करते हैं। आर्म फोर्सेज, इन सब की बुराई करते थे, in which people totally renounce violence and resist authority through satyagraha. उनका कहना था कि वायलेंस नहीं, प्यार मोहब्बत, और यदि आपको विरोध करना है तो आप सिविल डिसोबीडियंस करो, सत्याग्रह के मेथड से करो, कोई वायलेंस नहीं, खुद सफर करो, खुद फास्टिंग करो।
He had the vision of a decentralized, non-hierarchical, participative and substantive, substantive democracy. उनका कहना था कि वो डेमोक्रेसी छलावा है, जो लिबरल डेमोक्रेसी, वो पार्टिसिपेटिव नहीं है, वो हायरार्किकल है, वो पावर पे बेस्ड है, वायलेंस पे बेस्ड है, सेंट्रलाइज्ड है। उसमें उन्होंने ओशनिक सर्कल का कॉन्सेप्ट दिया जो हम एक स्लाइड में देखेंगे। उन Swaraj में देखिए कि कितनी चीजों को उन्होंने समावेश किया। Swaraj का माने सेल्फ रिलायंस भी है, मतलब कि हम खुद अपने ऊपर निर्भर है, किसी के ऊपर निर्भर नहीं है, ऑटोनोमस हो जाते हैं, इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। इसमें सत्य छिपा हुआ है, एवरीथिंग इज ट्रूथ पे बेस्ड है। नॉन वायलेंस इसका कोर है Swaraj का, सत्याग्रह के थ्रू आपको वायलेंस नहीं। उनका कहना था कि वायलेंस जो है वो शरीर बल को दिखाता है, जबकि अहिंसा जो है वो बहुत सारे बल को दिखाता है, वो आत्मा के बल को दिखाता है, आत्म बल, और वो जो है कई तपोबल को दिखाता है, वो नीति बल को दिखाता है। तो हमारा जो है बहुत सारे बल जब मिलते हैं ना, तो वो जो है नॉन वायलेंट बल होता है, जबकि वायलेंस केवल एक शरीर बल को दिखाता है। टॉलरेंस होनी चाहिए दूसरे के लिए, क्योंकि उनका मानना था कि ट्रूथ मल्टी डायमेंशनल होता है, किसी का ट्रूथ ट्रूथ नहीं होता है। पोस्ट मॉडर्निज्म, अल्ट्रुइज्म दूसरे के लिए, मतलब उनका तो यहां तक कहना था कि आप अपने गरीब देशवासियों के लिए जो है अधनंगे हो जाओ, मतलब कि अपने वांट को खुद छोड़ दो, बोलो कि हम इससे अधिक नहीं खाएंगे, इससे अधिक हम वेल्थ नहीं रखेंगे, क्योंकि हम क्यों रखें जबकि हमारे देश के लोग इसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। इसलिए सेल्फ रिनंसिएशन, खुद ही छोड़ दो। सर्वोदय का उन्होंने भावना लाया था, हम बाद में इस पर डिस्कस करेंगे। सबका भला, सर्वोदय। सत्याग्रह मैंने बताया, सत्य के थ्रू आग्रह करना। ट्रस्टीशिप मैंने आपको बताया। ब्रेड लेबर मतलब कि लेबर की डिग्निटी, ये भी आगे मैं आपको बताऊंगा, लेबर की डिग्निटी मतलब इनका कहना था कि हर लेबर एक जैसा है और जितना तुमको रोटी खाते हो, मतलब जितना तुम कपड़ा पहनते हो रोटी, उन सब के बराबर हाथ से मेहनत करो, तब तुमको समझ में आएगा। हर आदमी, चाहे वो मुकेश अंबानी हो, चाहे वो एक गरीब आदमी हो, हाथ से मेहनत करो उतना जितना कि तुम खुद खाते पहनते ओढ़ते हो उसके बराबर, वही ब्रेड लेबर था। He denoted resolution of four dichotomies, contradictions between. इन्होंने कहा कि चार तरह का जो कंट्राडिक्शंस जो है ना, वो मॉडर्न सिविलाइजेशन और आइडियल सिविलाइजेशन को के दशा को दर्शाता है। पहला है कंपटीशन वर्सेस कोऑपरेशन। जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है वो कंपटीशन पे आधारित है, जबकि नया सिविलाइजेशन जो आएगा Swaraj से वो कोऑपरेशन पर आधारित होगा। जो मॉडर्न सिविलाइजेशन जो है राइट, हक पे आधारित है, मेरा हक क्या, जबकि जो नया सिविलाइजेशन है वो ड्यूटी पे आधारित होगा, धर्म, जो हिंदू धर्म है, तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो। उनका कहना था कि हर व्यक्ति यदि एक समाज में अपनी ड्यूटी करता है, अपना धर्म निभाता है, तो सबका राइट खुद ही सुरक्षित हो जाएगा। राइट के लिए लड़ने की, कानून में जाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी।
मशीनरी वर्सेज हैंड लेबर, उनका कहना था अभी का जो मॉडर्न सिविलाइजेशन है वो मशीन पे बेस्ड है, आदमी को वो डीह्यूमनाइज करता है, आदमी का हक छीनता है, उसको वो बॉन्ड बॉन्डेज बनाता है, उसके बदले हाथ से काम की इज्जत होनी चाहिए, तब आदमी की इज्जत होगी यदि आदमी के हाथ की होगी, तभी नेचर की रक्षा भी होगी। मशीन नेचर को डिस्ट्रॉय करता है, वो वायलेंट है। कंजम्पशन कंज्यूमरिज्म है, जितना खाओ जितना मटेरियलिज्म और खाओ, बीमार पड़ो और डॉक्टर के पास जाओ, उनका कहना था। उसके बदले सेल्फ डिनाइल, खाओ का मतलब यहाँ पे ये भी है TV, AC, fridge and all. Self denial मतलब खुद छोड़ दो, वो नया सिविलाइजेशन है। कोअर्सिव एमोरल स्टेट, मैंने बताया ना कि एकदम एक अमानवीय है, इमोरल है, पावर और वायलेंट पे बेस्ड नेशन स्टेट है, उसके बदले मोरल नॉन वायलेंट कम्युनिटी है जहां की प्यार मोहब्बत है, अहिंसा है, मोरलिटी है। तो ये इनका फीचर ऑफ गांधीयन Swaraj था। एक लास्ट में यदि ये देखें कि इन्होंने कहा कि चार आप जो है इसके स्क्वायर एक बना लो और उसके चार कोने पे Swaraj के डिफरेंट डायमेंशन दिखा सकते हो। पॉलिटिकल डायमेंशन है, इकोनॉमिकल डायमेंशन है, सोशल डायमेंशन है, और धर्म जो है इसको होल्ड किए हुए, धर्म का मायने ही होल्ड करना होता है। और यहाँ धर्म रिलीजन नहीं है, धर्म हिंदू धर्म मैंने आपको बताया है उसका मायने यदि एक वर्ड में कहिए तो moral goodness and moral obligation, moral righteousness, ये जो है धर्म। तो इसको हम आगे जो है अब इसी को आगे स्लाइड में हम देखेंगे कि पॉलिटिकल डायमेंशन, इकोनॉमिक डायमेंशन, social dimension Swaraj के क्या हैं, जो इनका चार स्क्वायर ऑफ Swaraj से जो निकलता है। धर्म तो आप देख ही रहे हैं, हर जगह धर्म है इसमें। तो यदि हम सोशल डायमेंशन देखें, जो स्क्वायर जो मैंने आपको बताया ना कि स्क्वायर ऑफ Swaraj, तो उसका एक यदि हम वर्टिसेस लें तो सोशल, तो उसमें यदि आप देखें कई चीजें आपको रिपीटेशन मिलेंगे, जल्दी जल्दी हम लोग चल सकते हैं। तो self governing community of morally enlightened individual, ये तो हम लोग डिस्कस कर चुके कि मतलब जो कम्युनिटी लाइफ होगी, जो सेल्फ गवर्निंग होगी, ऑटोनोमस होगी, वो कहते थे विलेज रिपब्लिक जैसा हो सकता है, अपना खुद सब कुछ कर सकता है। सोसाइटी एग्जिस्ट फॉर इंडिविजुअल, यहाँ वो अरिस्टोटल से लेते हैं कि मनुष्य जो है वो सोशल एनिमल है, उसको सोसाइटी चाहिए अपने मोरल गुडनेस के लिए, वो जीता ही है इसलिए क्योंकि सामने वाला है। और सोसाइटी ऐसा होना चाहिए जो उसको उसको फ्री will they, अपना उसका जो सेल्फ रियलाइजेशन है उसको करने की आजादी दे और उसको जो है मोरल डेवलपमेंट उसका हो, इसको सुनिश्चित करे। यहाँ बिल्कुल कम अरिस्टोटल के जैसा सोचते हैं। Individual should be ready to perish for society, मतलब वो निछावर कर दे। यहाँ पे पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म नहीं है, मतलब अपने को सोसाइटी के लिए निछावर निछावर करने वाली है। Ready to renounce possession for the needy other, ये मैंने कितनी बार आपको बताया कि जैसे उन्होंने छोड़ दिया, क्योंकि हम आधी धोती इसलिए पहनेंगे कि हमारा गरीब आदमी पूरी धोती नहीं पहन पाता है।
तो इसलिए सोसाइटी के कॉमन गुड के लिए अपने को निछावर करना, तो ये आइडियल कम्युनिटी बनेगी। तो आइडियल सोशल ऑर्डर उनका ओशनिक सर्कल दर्शाता है, जो कम्युनिटी ऑफ कम्युनिटीज था इस तरह से, जिसके सेंटर में जो है इंडिविजुअल है और उसके बाद गांव और गांव के बाद तालुका और आगे बढ़ता जाता है, बढ़ता और सेंट्रल गवर्नमेंट आती है, इस तरह से सभी लेयर जो है अपने आप में ऑटोनोमस है, एक दूसरे से शक्ति प्राप्त करते हैं। ये आगे हम आपको बताएंगे एक पूरी स्लाइड में। Classless and egalitarian social order, उनका सोशल ऑर्डर में कोई क्लास नहीं रहेगा और पूरा इगैलिटेरियन, इक्विटी और सोशल जस्टिस रहेगी। No monopoly and domination of elites, इस पे कोई इलीट का डोमिनेशन नहीं, मेजोरिटी का डोमिनेशन नहीं, ये भी उन बार बार उनका कहना था। कोई एजुकेटेड पर्सन जो मिल्स बोलते थे उसका डोमिनेशन नहीं, वेल्दी मैन का डोमिनेशन नहीं, और कोई डिस्क्रिमिनेशन जो है रेस, रिलीजन, कास्ट, सेक्स पे तो होना ही नहीं है। कोई उसमें सेंट्रलाइजेशन नहीं होगा, पूरा डिसेंट्रलाइजेशन, कोई अकुमुलेशन नहीं होगा कि संचय कोई धन का किए जा रहा है किए जा रहा है। वायलेंस तो बिल्कुल उस समाज में सोशल ऑर्डर में नहीं होगा और एक्सप्लॉइटेशन नहीं होगा किसी तरह का। Everyone is free to exercise his or free will, जो उसका विल है उसको एक्सरसाइज करने की आजादी हो गई। सब कोई अपना धर्म फॉलो करेगा, जो मोरल ड्यूटी है तो उससे दूसरे की राइट खुद ही सुरक्षित हो जाएगी। Everyone will be ready to sacrifice for others and community, ये हमने बार बार देखा। Swaraj is for all, specially for poor, toiling masses and the last man. उनका कहना था कि Swaraj का सबसे बड़ा मीनिंग वो है जो पंक्ति में सबसे लास्ट खड़ा है, वो यदि फील करता है कि हम मुक्त हुए हैं तो Swaraj है। Swaraj पढ़े लिखे और वेल्दी लोगों के लिए Swaraj नहीं, poor toiling masses last man के लिए। पब्लिक डिसीजन जो है वो यूटिलिटेरियनिज्म पे बेस्ड नहीं होना चाहिए। जो मैंने आपको पढ़ा है यूटिलिटेरियनिज्म जेएस मिल में, greatest good for greatest number, no, उनका कहना था कि पचास इक्यावन लोगों के ग्रेटेस्ट गुड के लिए आप उनचास लोगों के हित को मार दोगे, ये इमोरल है। उनका कहना था सर्वोदय, यूटिलिटेरियनिज्म के बजाय सर्वोदय, गुड फॉर ऑल, सबका भला, जो जॉन रॉल लेकर के आए। और अंत्योदय मतलब कि good for the last one, जो पंक्ति में लास्ट खड़ा है उसके लिए जो सबसे गुड है वही गुड है। और जो जॉन रॉल लेकर के आया कि greatest advantage to the poorest और जो लीस्ट डिसएडवांटेज, वैसा समाज जब आएगा तो जॉन रॉल सोचिए गांधी जी के विचारों से प्रभावित दिखते हैं। So this, this is the social dimension of Swaraj. यदि हम पॉलिटिकल डायमेंशन Swaraj के देखें तो मैंने काफी जो वायलेट कलर में देख रहे हैं गांधी जी के अपने शब्दों में क्या थे ये भी मैंने लिया है, कोट लिया है उनका, ऑफकोर्स कहीं कहीं से मतलब टुकड़ा। द पॉलिटिकल डायमेंशन देखें स्क्वायर का जो एक दूसरा वर्टिसेस, तो much wider meaning than political freedom, ये तो मैं आपको बार बार बता रहा हूं। अब गांधी जी के शब्दों में सुनिए, I am not interested in freeing India merely from English yoke. Yoke मतलब बॉन्डेज होता है, बंधन। I am not interested in freeing India merely from English yoke. I am bent upon freeing India from any yoke whatsoever. किसी भी बंधन से मैं मुक्त करना चाहता हूं अपने भारत को। I have no desire to exchange king log for king stock. समझिए, एक किंग गया दूसरा किंग आया, व्यवस्था सेम रही, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है।
For me Swaraj is movement for self purification, मन की शक्ति, जो गुलजार ने लिखा गुड्डी पिक्चर में, हमको मन की शक्ति देना, मन विजय करें, दूसरे के जय से पहले खुद की जय करें। Swaraj ये था, वो गांधी जी से प्रभावित थे। मन की शक्ति, self purification. Political self government is no better than individual self government, ये मैं आपको बता चुका हूं। उनका कहना था कि मेरे लिए Swaraj मतलब एक व्यक्ति का Swaraj बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उतना ही जितना कि एक समाज का Swaraj है, जो कि फॉरेन रूल से हम भगा रहे हैं। तो वो दोनों बराबर, दोनों तराजू में तोलें तो कोई ऊपर नीचे नहीं है। आइडियली कोई स्टेट गवर्नमेंट नहीं होना है क्योंकि वो वायलेंट कोअर्सिव संस्था है, लेकिन उनका कहना था भाई हम जानते हैं कि ये तो आइडियलिज्म है, एनार्किज्म है, तो चलो इसको मान लेते हैं हम कि एक minimal limited constitutional state government हो जो जनता के विल पे चले, अपना विल उस पे ना थोपे, जनता के सेवक के तौर पे काम करे, ना कि उसके मालिक पैटर्न के पैटर्न के नाम तरह। तो ये उनका विचार, इस पे वो सेटल किए थे। ऑफकोर्स वो चाहते थे कि कोई स्टेट गवर्नमेंट हो ही नहीं, जैसे प्लेटो का जिस टाइप का कहना था। He rejected western liberal democracy, ये तो उसके घोर विरोधी थे, क्योंकि आप समझिए वो इंग्लैंड से लौट रहे थे और ये सिविलाइजेशन मिशन सब ये मिथ था। उनका कहना था कुछ नहीं है। उनका कहना था कि वो एक सुपरफिशियल नॉमिनल डेमोक्रेसी, वो डेमोक्रेसी है ही नहीं, क्योंकि Swaraj जो है it denoted substantive participative democracy, उसमें कहाँ पार्टिसिपेशन है, उसमें तो नॉमिनल है, उसमें तो कोई सबस्टेंस ही नहीं है। He remove dichotomy of individual freedom in private and public political life. यहाँ पे समझिए क्या होता है, दो तरह की लाइफ इंग्लैंड में उन्होंने क्या देखा कि एक प्राइवेट लाइफ है, मैरिज है, मार्केट है, सिविल सोसाइटी है, इसमें तो कोई जो है फ्रीडम, मतलब इसमें पूरी तरह से आदमी फ्री है, जैसा भी उसको करना है अपने मोरल फ्रीडम वहां पे है, मतलब अपने पब्लिक लाइफ में, सॉरी प्राइवेट लाइफ में। लेकिन जब पब्लिक लाइफ में वही आदमी आता है पॉलिटिकल, तो वहां पार्लियामेंट है, कोर्ट है, कचहरी है, स्टेट है, वहां जो रूल रेगुलेशन है वहां पे इंडिविजुअल को फ्रीडम नहीं है। आपको ये नहीं करना है क्योंकि ये कानून है, आपको ऐसे नहीं करना है क्योंकि ये लॉ है, ये इंस्टीट्यूशन है। तो उनका कहना था कि जो लिबरल डेमोक्रेसी है उसने एक डाइकोटमी बना दिया है, प्राइवेट लाइफ में आदमी को फ्रीडम है लेकिन पब्लिक लाइफ में फ्रीडम नहीं है। मेरा जो Swaraj होगा उसमें दोनों ही लाइफ मर्ज कर जाएगा और फ्रीडम दोनों जगह होगी, यहां भी फ्रीडम यहां भी फ्रीडम। इनका कहना था कि पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन, मैंने आपको पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन पढ़ा है, पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन क्या है कि जनता क्यों सरकार की बात माने, क्यों उसके लॉ को माने, मतलब क्या बेसिस है इसका। तो उनका कहना था कि बहुत लिमिटेड आधार है पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का, एकमात्र आधार है कि गवर्नमेंट बेस्ड ऑन कॉन्सेंट। जब तक पीपुल कह रहा है कि तुम हम पे राज करो तब तक कोई राज कर सकता है, जिस दिन पीपुल कह दे कि हम तुम्हारे राज को नहीं मानते वो राज खत्म हो गया। It was so simple. तो इनका कहना था कि जो गवर्नमेंट है it should be guided by the will of the people, उसके विल को, पीपुल के विल को फुलफिल करने के सरकार है, ना कि अपने विल को इंपोज करने के लिए।
राइट ऑफ सिविल डिसोबीडियंस है अगेंस्ट अनजस्ट रूल लॉ। जब भी पीपुल को फील हो कि वो जो है उसके साथ गलत हो रहा है, कोई गलत कानून बना है, तो वो सिविल डिसोबीडियंस कर सकती है, हमेशा कर सकती है, और सत्याग्रह के मीन से कर सकती है, non violent peaceful civil disobedience से। ये पॉलिटिकल एक्शन उन्होंने सिखाया, सत्य के लिए आग्रह, ट्रूथ पे आधारित, जहां लोग डायलॉग करते हैं। सत्याग्रह का मतलब क्या उन्होंने बताया कि जहां पे आप अपने अपोनेंट से एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग कम्युनिकेशन करके पहुंचते हो किसी नतीजे पे, पहले से आप पूर्वाग्रह से ग्रस्त नहीं होते कि मैं जो बोल रहा हूं वही सही है, आप लगातार ट्रूथ को तलाशते हो, ट्रूथ मल्टी डायमेंशनल होता है, तो आपने जो सोच रखा है ट्रूथ और जो अपोनेंट ने सोच रखा है वो दोनों अपनी पोजीशन बदलते हैं और एक जगह पहुंचते हैं। इसके अलावा आप उसके आत्मा को चेंज करने की कोशिश करते हो, अपने को सफर करके आप उसके हृदय को बदलते हो, केवल आर्गुमेंट से आप काम नहीं लेते हो, अपने को सफर करवाते हो जिससे कि सामने वाला प्यार से जो है बात समझने को, दोनों तरफ करते हो, एक लॉजिक भी देते हो और एक तरफ उनके आत्मा को भी समझाते हो, उसके इंटरनल आप उसको जो है रिफॉर्म करने की कोशिश करते हो। और इसमें प्यार मोहब्बत है, मतलब आपका जब रिजोल्यूशन हो जाए तो दोनों एक हो जाते हो। तो उन देन उनका कहना था कि मच लेस डिपेंडेंस होनी चाहिए पीपल का गवर्नमेंट पे। उनका कहना था कि गवर्नमेंट की बैसाखी पे मत चलो, जब तक तुम गवर्नमेंट की तरफ देखते रहोगे कभी तुम Swaraj नहीं मिलेगा। उनके ही शब्दों में Swaraj mean continuous effort to be independent of government. Sorry affair if people look up to the government for the regulation of every details of life. आपका अपना जीवन जो है, कम्युनिटी लाइफ जो है, कम्युनिटी खुद संभाल सकती है। गवर्नमेंट को बहुत ज्यादा ना तो इंटरवीन करने की जरूरत है, ना आपको गवर्नमेंट तरफ देखने की जरूरत है। ये Swaraj है। People have the right to check abuse of authority. और Swaraj का मायने तब है, उनके ही शब्दों में, Swaraj will come not by acquisition of authority by a few, कि कुछ लोगों ने सत्ता हासिल कर लिया, ये Swaraj नहीं है, but by acquisition of capacity by all to resist authority when it is abused. जब सारे मासेज में वो कैपेसिटी आ जाए कि यदि जो सत्ता में है, यदि वो थोड़ा भी अथॉरिटी का मिसयूज करते हैं, तो यदि आप उसको रेगुलेट कर पाते हो, उठ खड़े होते हो, आप सिविल डिसोबीडियंस कर सकते हो, सत्याग्रह कर सकते हो, आप डिसेंट कर सकते हो, उसके लिए आप सहने के लिए तैयार हो, तब जो है वो समाज जागा हुआ है, उसको Swaraj मिला हुआ है, नहीं तो वो समाज Swaraj नहीं है। तो this is the political dimension of Swaraj. यदि हम इसके इकोनॉमिक डायमेंशन को देखें, अब हम स्क्वायर के थर्ड पे देखें कि क्या थे पॉलिटिकल इकोनॉमी, तो जैसा मैंने आपको बताया कि क्लासलेस इकोनॉमिक ऑर्डर का सपना था उनका, ये मार्क्सिस्ट विजन के बराबर नहीं था जो वायलेंट पे बेस समता है, ये रिवॉल्यूशन बाय लेबर क्लास नहीं था, किसी तरह का रिवॉल्यूशन नहीं था, ये पैसिफिज्म था, ग्रेजुअलिज्म था, प्यार मोहब्बत से चेंज था, नो डिक्टेटरशिप पॉलिटिक्स सब नहीं था, इसलिए मार्क्सिस्ट से बहुत अलग है, आप उसको कंपेयर कर सकते हैं, कंट्रास्ट कर सकते हैं। बाय ये जो है डिग्निटी ऑफ लेबर से आना था, जो मैंने आपको तीसरी बार मैं बता रहा हूं, ब्रेड लेबर। ब्रेड लेबर का कॉन्सेप्ट एक बार फिर समझिए। उनका ये कहना था कि आप जितना खाते हो पहनते हो अपने निजी जीवन में, उसका जो भी वैल्यू होता है ना, उतने का आपको अपने हाथ से लेबर करना चाहिए, चाहे कुदाली चलाओ चाहे आप चरखा बुनो, तब आपको समझ में आएगा कि आप जो पहन रहे हो उसके लिए कितनी लेबर लगी है हाथ से, और तब आप पवित्र समझोगे लेबर को। और यदि हर कोई ऐसा करेगा, गरीब से गरीब अमीर से अमीर, तो सब एक हो जाएगा, क्योंकि हैंड लेबर में सब बराबर है। जब अपना लैट्रिन वो कहते हैं, जब तो आप साफ करते हो ना, तो आप जो है खुद जो है भंगी हो, तो हर आदमी भंगी है, मदर भंगी होती है जब अपने बच्चे का वो पखाना साफ करती है। ये उनका फीलिंग था। तो कहा उनका ये था कि यदि ऐसा सोचोगे ना, तो आप ना तो कोई शूद्र आपके लिए जो है वो नीचा है और ना ही कोई पंडित ऊपर है। हर कास्ट अपना अपना धर्म कर रहा है, ये कोई बड़ा ऊंचा नीचा की बात नहीं है। मेंटल लेबर भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना हैंड लेबर, हैंड लेबर ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और दूसरा उनका था सेल्फ रिनंसिएशन। मैंने बार बार आपको बोला है कि अपनी जो इच्छा है उसको इतना लिमिट कर लो, इतना कम कर लो वांट कि आपके जो कम्युनिटी मैन है, आपके जो फिलो कंट्री मैन है, वो भी डिग्निटी से रह पाए। यही उनके लिए कहना था, देश प्रेम इसको बोलते हैं, पैट्रियोटिज्म, अपने अपने लोगों के लिए यदि आप छोड़ सकते हो तो। ट्रस्टीशिप उसी का बड़ा रूप है कि यदि कोई अमीर आदमी, उसके पास मान लो कि 100 करोड़ रुपए हैं, लेकिन वो यदि डिक्लेयर करता है कि हम केवल 1 करोड़ रुपया अपने लिए रख करके हम 99 करोड़ रुपीस हम इसलिए छोड़ रहे हैं कि हम ट्रस्टी हैं, ये पैसा मेरे पास इसलिए नहीं है कि हमें हक है, इसलिए है कि हम समाज के बिहाफ में जो है अर्न कर रहे हैं वेल्थ। गांधी जी का यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कहना था, आप समझिए, उनका कहना था कि समाज में ऐसा कभी हो नहीं सकता कि कंप्लीट जो है समता आए, इक्वालिटी आए इकोनॉमी, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि नेचर है, कुछ लोग उद्यमी होंगे वो वेल्थ जनरेट करेंगे, कुछ लोग उतना वेल्थ जनरेट नहीं करेंगे, गरीब रह जाएंगे, लेकिन और उनको रोकना भी नहीं है, नहीं तो वेल्थ जनरेट नहीं होगा, लेवलिंग नहीं करना है, मतलब अमीर को गरीब नहीं बनाना। लेकिन यदि अमीर लोग जो है ट्रस्टीशिप की भावना से करें तो वो खूब जमा करें वेल्थ, लेकिन अपने लिए थोड़ा सा रख करके और पूरा पूरा बांट दें। जैसे कि आप टैक्सेशन में लो तो ये जैसे अभी है ना कि हम 30% टैक्स दे देते हैं, 70% रख लूंगा, नहीं, आप जो है 10% रख लो, 90% दे दो लोगों को, ये ट्रस्टीशिप है, खुद दे दो। No destruction of social hierarchy, caste system, उनका कहना था इसका डिस्ट्रॉय करने की जरूरत नहीं है, कास्ट सिस्टम एज सच जो है बुरा नहीं है, उसका जो डिवीजन ऑफ लेबर जो है वो लॉजिकल है, धर्म के बेसिस पे होना चाहिए, वर्ण आश्रम धर्म, लेकिन जो उसमें डिवीजन ऑफ लेबरर हुआ है ना, जो उसमें प्यूरिटी हुआ, अनटचेबिलिटी हुआ है, छुआछूत, नीच ऊंच, ये गलत है, उसको हटाना है हमको। Distributive justice based on the principle of Sarvodaya and Antyodaya, ये मैं आपको दूसरी बार बता रहा हूं। यूटिलिटेरियनिज्म जो है greatest good for greatest number है, उसके अगेंस्ट नो, वो इमोरल है, सर्वोदय होना चाहिए, greatest good for all. Antyodaya मतलब good to the last one in the row, जो उन्होंने जॉन रस्किन से लिया, the poorest of the poor, उनके ही शब्दों में last is equal to the first one, यहाँ वन होगा। In other words no one is to be first and none the last, कोई फर्स्ट नहीं है, कोई लास्ट नहीं है, सब बराबर है, ये अंत्योदय है। पॉजिटिव इंडिविजुअलिज्म के बदले आप सेल्फ रिनंसिएशन लो, जो जो लॉक एंड हॉब्स का जो आपने देखा मटेरियलिज्म, जितना अधिक से अधिक हम ले सकें, मतलब पोजीशन की लिबर्टी, उनका कहना था नो, हमें आजादी है खुद छोड़ने की, वो रियल आजादी है, सेल्फ सेल्फ आजादी है कि हमने अपने लिए निछावर कर दिया अपने समाज के लिए अपनी नीड को। Self reliant life in accordance with nature. अभी जो है जाकर के लोग रियलाइज कर रहे हैं कैसे ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट था। जब गांधी जी कहते थे कि पूरी जो हमारी धरती माता जो है वर्ल्ड की नेचर, वो हर आदमी के नीड को पूरा करने में सक्षम है, लेकिन एक भी आदमी के ग्रीड को पूरा करने में सक्षम नहीं। एक आदमी भी यदि ग्रीडी हो जाए तो पूरे नेचर का नाश हो जाएगा। तो सेल्फ रिलायंट लाइफ यदि हो, अपने हाथ से तुम जो है खुरपी चलाओ, फवाड़ा चलाओ, चरखा काटो, खादी पहनो और देखो नेचर कैसे फ्लरिश रहता है। तुम्हें ना तो कोर्ट कचहरी की जरूरत पड़ेगी, ना लॉयर की जरूरत पड़ेगी और ना ही फास्टर ट्रांसपोर्ट का, क्योंकि तुम अपने नेबर से ट्रेड करोगे और सेल्फ रिलायंट इकोनॉमी में रहोगे। तो उनका कहना था कि हाथ से बने हुए टूल जो आदमी को आदमी बने रहते हैं, उसका हक नहीं छीनते हैं, उसके जॉब नहीं छीनते हैं, उसको अपनाओ। ऐसा कोई भी मशीन जो आदमी को डीह्यूमनाइज नहीं करता, जो उसका जॉब नहीं छीनता, वो अच्छा है, बाकी सब बेकार है। Self production of article of daily use, खुद पैदा करो। No need for complex machine that would displace human labour and concentrate power. उनका कहना था वो पावर कंसंट्रेट करता है मशीन, वो वायलेंट है, इसीलिए वो कैपिटलिज्म वायलेंट है। फास्टर ट्रांसपोर्ट जो मैंने आपको बताया, लॉयर, डॉक्टर, ये सब सब जो है मॉडर्न सिविलाइजेशन के जो है बीमारियों को दर्शाते हैं उनके अनुसार से, और चरखा और खादी सिंबलाइज करते हैं उनके इस कॉन्सेप्ट को। उसको बहुत ज्यादा और डिस्कस किया जा सकता है, यहाँ पे हम उतना नहीं कर पा रहे हैं। Self sufficient self reliant village community जो ओशनिक सर्कल में आपको बताऊंगा, विलेज वर्सेस सिटी। अभी देखिए कैसे हो रहा है कि इंडिया वर्सेस भारत, कि दो भारत बन गया है, दो इंडिया बन गया है। उनका कहना था ये होगा यदि आप विलेज को सेल्फ सफिशिएंट नहीं बनाओगे, यदि उसको नई डिग्निफाइड लाइफ दोगे, लोग वहां से आकर के घेटों में, यहाँ पे शहर में अर्बनाइजेशन में रहेंगे, तो एक समय में ऐसा आएगा कि वो आपके अगेंस्ट में उठ खड़े होंगे। हैंड लेबर वर्सेस मशीन, मैंने भाई कई बार बोला, हैंड लेबर प्रेफरेबल है, डिसेंट्रलाइज प्रेफरेबल है, डिफ्यूज्ड प्रेफर है, ना कि सेंट्रलाइजेशन। और रूरल इंडस्ट्रियलाइजेशन होना चाहिए, ना कि बड़े बड़े मशीन और बड़े फैक्ट्री और बांध, जो कि नेहरू जी ने किया, जो उनके लाइफ टाइम में ही नहीं माना गया। सो इकोनॉमिक डायमेंशन Swaraj के ये थे, जो कि मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, जिसको भारत ने उनके जिंदा रहते ही लगभग नकार दिया था। अब तो बिल्कुल उसकी कोई नाम भी लेने वाला नहीं है। इस स्लाइड में जो मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि मैं ओशनिक सर्कल का कॉन्सेप्ट बताऊंगा, मैंने तीन चार बार बोला, तो अभी उसको डिस्कस कर रहे हैं। ये एग्जामिनेशन में अलग से भी नोट्स पूछा जा सकता है, कई तरह के कंपटीशन में पूछा जा सकता है। ये उनका एक आइडियल सोशल ऑर्डर था कि ऐसा होना हो सकता है। यहाँ पे देखिए क्या है, वो सेंटर में जो है इंडिविजुअल है। उनका कहना था कि इंडिविजुअल जो है वो, क्योंकि वो है ना व्यक्तिवादी थे, ह्यूमनिस्ट थे, मैंने कितने ही ह्यूमनिस्ट का आपको बताया है, उनके लिए इंडिविजुअल अपने आप में एक एंड है, अपने आप में ही वो ऑब्जेक्टिव है, कोई मीन्स नहीं है किसी भी चीज के लिए, जो इमानुएल कांत बोलते थे। और सबके सेंटर में जो है इंडिविजुअल है। Swaraj मतलब इंडिविजुअल का Self mastery, self rule. तो इंडिविजुअल जो है उससे एक विलेज कम्युनिटी बनती है, वो विलेज कम्युनिटी एक विलेज रिपब्लिक है, वो अपने आप में सफिशिएंट होती है, अपनी खुद प्रोडक्शन करती है, अपनी खुद रक्षा करती है, ट्रेड बगल के नेबर से करती है, दूर उसको जाने की जरूरत नहीं है। हर तरह से जो है विलेज सेल्फ सफिशिएंट है, अपना है, अपना उसका रिसोर्सेज है और वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। उसके ऊपर जो है तालुका है, फिर डिस्ट्रिक्ट है, फिर प्रोविंस है, सेंट्रल गवर्नमेंट, इस तरह से ओशनिक सर्कल, जैसे ओशन में एक तरंग फैलती है उस टाइप से तरंग फैलती है। अब यहाँ पे कुछ इसके जो है और फीचर्स देखिए। इनका कहना था कि ये, ये ना अभी की जो क्या है, जो मॉडर्न सिविलाइजेशन पिरामिडल है, ये बेस ऐसा है और ऊपर में कुछ लोग चोटी पे राज करते हैं। उनका कहना था नहीं, ये ऐसा होना चाहिए ओशनिक सर्कल के जैसा, मतलब कि non pyramidal, non hierarchical socio political order होना चाहिए। इसके अलावा कम्युनिटी बेस्ड गवर्नेंस होना चाहिए, जैसे हम लोग की ग्राम सभा इस टाइप की थी, पंच लोग हों और वो कम करें। और ये आप समझिए कि अभी जो ग्राम पंचायत है उससे बहुत अलग है। ग्राम पंचायत तो एक क्या है, कोई उसको पावर नहीं हो बेचारा, मतलब वो देखते रहता है ऊपर के सत्ता से, राज्य और सेंटर से उसको जो मिलता है, वो उसका नहीं था। मतलब ये ऐसा था, आगे हम लोग देखेंगे community based governance through democratic decentralisation. Then ये यहाँ पे देखिए कैसा था, the outer circle will not crush the inner circle but would both derive and give strength to it. जितने भी आउटर, मान लो प्रोविंस है, तो ये नीचे डिस्ट्रिक्ट को दबाने के लिए नहीं है, कंट्रोल करने के लिए नहीं है, ये डिस्ट्रिक्ट को नर्चर करता है और डिस्ट्रिक्ट से अपना स्ट्रेंथ लेता है। इस तरह का था, कितना डिफरेंट था। Every village will be a republic और panchayat having full power, each tier of government autonomous, self reliant, self sufficient. सब अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट है, कोई अनुदान पे आधारित नहीं है कि तुम हमको अनुदान दो। जैसे स्टेट गवर्नमेंट भी बोलता है सेंटर हमको भूखा मार रहा है, जीएसटी नहीं दे रहा है। गांधी जी के अनुसार से उसकी जरूरत ही नहीं है, प्रोविंस खुद अपना इकोनॉमिक सेल्फ सफिशिएंट, सेंटर पे कोई डिपेंडेंसी नहीं। इसी तरह गांव जो है अपने खुद self sufficient. Each province would be free to have its own constitution. जैसे जम्मू कश्मीर में केवल अपना था, इनका कहना था हर जो राज्य जो हमारे यहाँ उनका अपना कॉन्स्टिट्यूशन हो सकता है। No outer circle would have extraordinary power over any inner circle, जैसा अभी है कोई पावर नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट बर्खास्त कर देती है स्टेट गवर्नमेंट को, नो, कोई किसी को ओवरराइडिंग पावर नहीं है ऊपर से नीचे। True federalism, multi layer federalism. Central government to hold all tiers of government together, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट नहीं है कि हर टीयर को सबको एक साथ बना के रखना, उसको होल्ड करना, ये उसकी जिम्मेदारी है। और गांधी जी के अपने शब्दों में जरा देखिए वो क्या बोलते हैं, life will not be a pyramid with the apex sustained by the bottom, but it will be oceanic circle whose center will be the individual always ready to perish for the village. मतलब इंडिविजुअल रेडी है सेक्रीफाइस करने के लिए अपने विलेज के लिए। जब village ready to perish for the circle of villages, और सर्किल ऑफ विलेजेस जो है, जो उसका ऊपर का टीयर है, उसके लिए एक विलेज अपने को निछावर करने के लिए तैयार है। Till at last the whole become one, और सब एक दूसरे के लिए निछावर करने तैयार है, तो इस तरह से बढ़ते बढ़ते पूरा समाज जो है भारत का एक हो जाता है। Life composed of individuals Never aggressive in their arrogance, ये एग्रेसिवनेस नहीं है, ईगो पे बेस्ड नहीं है ये समाज, ये कम्युनिटी ऑफ कम्युनिटी प्यार पे आधारित है। बट एवर हम्बल, पूरा ह्यूमिलिटी है, विनय है। Sharing the majesty of the oceanic circle of which they are integral units. आप समझिए क्या इनका थॉट था, इसको आप दो बार तीन बार प्लीज पढ़ लीजिए, आपको ये पूरी कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगी। इसी में छिपा हुआ इनका village rural industrialisation, village republic, इनका डिसेंट्रलाइजेशन का कॉन्सेप्ट, इनका इकोनॉमिक सेल्फ सफिशिएंसी का कॉन्सेप्ट, सेल्फ रिलायंस का कॉन्सेप्ट और पूरे Swaraj का जो कॉन्सेप्ट था वो यही था। ये इंडिविजुअल जो है मोरली इनलाइटेंड है, ये मोरल गुडनेस परफेक्टनेस अचीव कर चुका है और ये जो कम्युनिटी है ये ऐसे ही इनलाइटेंड लोगों की कम्युनिटी है। यहाँ ना कोई कोर्ट कचहरी की जरूरत है, ना डंडे फोर्स की जरूरत है, पुलिस की जरूरत है। यदि इनका कहना था यदि कोई गांव पे कोई अटैक कर दे, इवन फॉरेन, तो गांव का हर आदमी सत्याग्रह करने के लिए तैयार है, अपनी पूरी जान निछावर करने के लिए तैयार है। ऐसे समाज पे कोई शासन कर ही नहीं सकता है जिसका हर बच्चा बच्चा अपने को बचाने के लिए अपना निछावर करने के लिए तैयार है, सेल्फ सेक्रीफाइस। फिर शासन किसका? क्या आपको लगता है कि अमेरिका या चाइना आकर के आपके धरती के मिट्टी पहाड़ों पे शासन करना चाहता है? यदि पीपुल रिफ्यूज कर दे कि हम तुमको शासन नहीं करने देंगे तो कोई शासन नहीं कर सकता। अंग्रेजों ने हमारे ऊपर शासन किया क्योंकि हमने उनको अलाउ किया। मुस्लिम जो रूरल आए उनको हम लोगों ने अलाउ किया क्योंकि वो, वो, हमने कहा कि तुम हम पे शासन करो। जब, जब जैसे ही गांधी जी ने कहा तुम नहीं कर सकते, वो नहीं कर पाए। This is, this is as simple as it is. तो ये, ये this was the concept of, uh, Gandhian oceanic circle. बहुत ही विजनरी कॉन्सेप्ट, ये, uh, शायद हजारों साल बाद भी लोग इसको समझ पाए। अब फाइनली स्टूडेंट यदि हम लोग क्रिटिकल इवेल्युएशन करें, आप एग्जामिनेशन में भी लिख सकते हैं, इस पर डिस्कशन कर सकते हैं। इनकी क्रिटिक जो है आप अभी तक समझ गए होंगे कि जो इनकी बुराई करना चाहेंगे वो कितने पॉइंट निकाल सकते हैं, बहुत ज्यादा आप भी निकाल पाओगे। It was utopic just like Plato's ideal state. लोग कहेंगे क्या ऐसा हो सकता है क्या जो ओशनिक सर्कल आप बोलते हो या ट्रस्टीशिप बोलते हो, क्यों अमीर आदमी जो है वो दस परसेंट रख के छोड़ देगा, ये तो बेकार की बातें हैं। लव से कोई, प्यार से कोई अपनी संपत्ति छोड़ता है क्या, कानून से छोड़ता है? All guided by anarchic thought, ये तो है ना कि स्टेट बुरा है, वायलेंस पे आधारित है, गवर्नमेंट के अगेंस्ट में उठ खड़े हो जब भी आ, कोई तुमको अनजस्ट लगे, तो मतलब ये ये चीजें जो है एनार्किक तो हैं ये थॉट। आइडिया ऑफ ट्रस्टीशिप जो मैंने आपको बताया कि तो इम्पॉसिबल टू रियलाइज है। हिज क्रिटिसिज्म ऑफ मॉडर्निटी, ये भी ओवरबोर्ड लगता है कई बार। मशीन बुरा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बुरी है, लॉयर बुरे हैं, डॉक्टर बुरे हैं, रेलवे बुरा है, सब कुछ जो मॉडर्न फैसिलिटी है वो बुरा है। ये बहुत इलॉजिकल लगता है कई बार, कई बार लगता है कि वो बहुत ही दकियानुसी दिखते हैं, लेकिन आप समझिए वो क्या कहना चाह रहे थे और किस डायलॉग में वो शामिल थे। वो मॉडर्न सिविलाइजेशन का एक अल्टरनेट दे रहे थे।
एक अलग सिविलाइजेशन, वो वायलेंट नेशनलिज्म का एक अल्टरनेटिव दे रहे थे। तो आप उस कॉन्टेक्स्ट में देखिए कि वो जो बोल रहे थे उनको अपनी तर्क देनी थी। और आज जो है कई वेस्टर्न थिंकर कह रहे हैं कि यस वो काफी करीब है जो हम लोग देख रहे हैं, मॉडर्न सिविलाइजेशन उस तरफ जा रही है जहां की ह्यूमैनिटी डिबेस होते जा रहा है, हमको ह्यूमैनिटी को रिकवर करना होगा, ये कई लोग कह रहे हैं। और वहां गांधीयन थॉट जो है बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। उनका जो चरखा पे जो फोकस था और खादी, इसको बहुत लोग इम्प्रैक्टिकल मानते हैं। इवन टैगोर आपने देखा है कैसे वो बुराई करते हैं, बहुत ज्यादा बहुत लोग उनकी बुराई इस बारे में करते हैं। ही सपोर्टेड वर्ना सिस्टम, क्योंकि उनका कहना था कि डिवीजन ऑफ लेबर बुरा नहीं है, वो धर्म पे आधारित है, मोरल ड्यूटी पे आधारित है। ये इसलिए बुरा है क्योंकि आप किसी के जॉब को नीचा मानते हो, किसी के जॉब को ऊपर मानते हो, आप किसी से छुआछूत करते हो, जो उसमें बुराई घुसी हुई है। लेकिन कई लोग कहते हैं कि जैसे अंबेडकर जी इनके घोर विरोधी इसलिए बने कि आप वर्ना सिस्टम को प्रमोट करते हो या प्रोटेक्ट करते हो तो हिंदू रिलीजन उससे सिंचित करता है, उसको मतलब नर्चर करता है, इसलिए हम पूरे हिंदू रिलीजन को ही छोड़ देंगे। तो ये काफी लोग उनकी बुराई इसके लिए करते हैं। इसके अलावा उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि कैपिटलिज्म जो है वो खत्म हो जानी चाहिए। उनका कहना था ट्रस्टीशिप, मतलब उनका कहना था कि बहुत लोग ऐसे होंगे जो कि वेल्थ जनरेशन कर पाएंगे सोसाइटी के लोग, सोसाइटी के बिहाफ में वेल्थ जनरेशन कर रहे हैं क्योंकि उनमें वो एबिलिटी भगवान ने दिया है, लेकिन वो अपने नीड को बस कम करके सब में बांट दे। ऐसा नहीं हो सकता कि हम यदि उनको कहेंगे तुम वेल्थ जनरेट करो ही मत, तो क्या होगा, वो गरीबी का बंटवारा हो जाएगा, गरीबी की क्षमता आएगी। तो इसको भी कई लोग बोलते हैं कि आप इकोनॉमिक इनइक्वलिटी को प्रोटेक्ट करते हो। उनके जो आइडिया था रिलीजन को पॉलिटिक्स से मिक्स करने को, उनका कहना था कि मुझे ये शिकायत है कि पॉलिटिक्स में क्यों रिलीजन नहीं है। अब रिलीजन वर्ड यदि आप देखिए तो अंग्रेजी को हटा दीजिए, रिलीजन में धर्म क्यों नहीं है, तो रिलीजन में मोरालिटी क्यों नहीं है, ये उनका क्वेश्चन था। रिलीजन इथिकल क्या होगा, अनइथिकल क्यों होगा, सोललेस क्यों होगा? यदि एक इंडिविजुअल में सोल है और इंडिविजुअल से बन के पॉलिटी बनती है, तो वो पॉलिटी कैसे मैकियावेली की तरह सोललेस हो जाएगी, कैसे इमोरल हो जाएगी? ये उनको नहीं पचता था। लोग ये नहीं समझ पाए कि वो ये बात कर रहे हैं, रिलीजन को पॉलिटिक्स से मिक्स नहीं कर रहे हैं। His idea of satyagraha with hunger strike, इसको बहुत लोग दुराग्रह हट भी कह सकते हैं। इस पे डिबेट होती है कि आप खुद जो है, जैसे कि अंबेडकर जी कहना था कि ये बिल्कुल दुराग्रह है, उन्होंने हट कर लिया कि हम मर जाएंगे, उसके चलते हमको पूना पैक्ट करना पड़ा। तो जब आप भोजन ही नहीं करोगे तो मतलब एक तरह का दुराग्रह हो जाता है, सत्याग्रह नहीं है। तो इस तरह से उनकी बुराई की जा सकती है, लेकिन यदि ओवरऑल असेसमेंट करें, मेरे में क्षमता नहीं है, मैंने आप अपनी थॉट बोली, लेकिन मैं केवल यहाँ एक दो पॉइंट बोलूंगा कि he could see through the perils of western civilization, जो आज लोग देख पा रहे हैं। वो प्लेटो के उस फिलोसफर जैसा था जो कि वो केव से अपने लोगों को निकालना चाहते थे। उन्होंने सूरज की रोशनी देख ली थी, उनको दिख रहा था कि लोग अंधकार में हैं और उनका हृदय तड़प रहा था, वो बता रहे थे। अब जाकर के थोड़े थोड़े लोग समझ रहे हैं, शायद आज से हजारों साल बाद लोग समझ पाएंगे कि वो क्या कह रहे थे।
World is slowly starting to appreciate his thought vision. Sustainable development का आप देखिए, ग्रीन मिशन देखिए, सब उसमें छिपा हुआ है। रॉल की थ्योरी ऑफ जस्टिस देखिए, जो गांधी जी के मरने के 20-22 साल बाद उन्होंने दिया, जिसमें कि वो अंत्योदय की भावना लेकर के आया। Mechanistic social life in the age of liberal capitalism कैसे हमें डीबेस कर रहा है, डीह्यूमनाइज कर रहा है। Greater divide between rural urban area कैसे गांधी जी के विचारों को दिखा रहा है, और negative of third world copying western civilization, उसका क्या दुष्परिणाम हो रहा है थर्ड वर्ल्ड के लिए, जो कि डिपेंडेंसी थ्योरी से लेकर वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी में हर जगह लोगों ने बताया कि क्या हो रहा है। तो ये जो है आप इस तरह से सोच सकते हैं, गांधी जी के आइडिया को एक क्रिटिकली इवेल्युएट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हर चीज Hind Swaraj में पर्टिकुलर इस बुक में सब सही है या गांधी जी के थॉट समय के साथ बदलते हैं, आपको उस कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहिए, लेकिन जो उनकी विजन थी वो डेफिनेटली बहुत आगे की सोच थी। डियर स्टूडेंट्स, ये रेफरेंस है, आप इसको देख सकते हैं, मैंने कुछ ही इसमें दिया है पर्टिकुलरली, और मैंने यहाँ पे इंटरेस्टिंग है कि कई यूट्यूब वीडियो भी देखे हैं, आप भी उसको देख सकते हैं, कई डिस्कशन मैंने इसके अलावा देखा। And thanks for watching, please share, subscribe, comment, site पे जाइए, डाउनलोड कीजिए इसके और कमेंट कीजिए, एंड यहाँ टेलीग्राम चैनल, ट्विटर भी है। Be safe, be happy, see you next week, bye.